दोस्तों, आज हम समय समय पर एकांतवास, उत्तम जीवन का वरदान, इस पर हम विचार विमर्श करेंगे। लोगों ने अकेलापन को वरदान नहीं, अपनी मुसीबत समझ रखा है। उन्हें इसमें डिप्रेशन हो जाता है, अवसाद हो जाता है, परेशान हो जाते हैं, क्योंकि माया से उन्होंने अपना मन लगा रखा है। जबकि एकांतवास, अकेलापन समय समय पर यह इंसान के लिए वरदान है, उच्च जीवन जीने के लिए। पति पत्नी को अपनी तरफ खींचता है, पत्नी पति को अपनी तरफ खींचती है, भाई बहन, बेटा बेटी, माता पिता, यार दोस्त, दुकान मकान, खेत पात, सब उसे अपनी ओर खींचते हैं और इंसान सारा जीवन इसी खिंचाव में बंध कर रह जाता है। तमाम सुविधा होने के बाद भी लोग समय समय पर एकांतवास में जाकर अपने को कभी तैयार किया करते थे, लेकिन आज क्या हो गया है? आज इस भौतिकवाद में, भौतिक संसार में हम पूरा जीवन लोगों के बीच रहकर उन्हें खुश करने में ही लगे रहते हैं और जीवन को बिता देते हैं। इससे क्या होता है? इससे व्यक्ति का अपनापन पूरी तरह खो जाता है। आप कुछ समय के लिए अगर तन्हा रहते हैं, पार्टियों से दूरी बनाते हैं और मित्रों से मिलने में आनाकानी करते हैं, अगर ये फैसला आपका खुद का फैसला है तो ये काफ़ी फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि ये खुद को रिचार्ज करने के लिए है, ये खुद को रिचार्ज करता है। आप अपने मोबाइल फ़ोन को हद से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उसकी क्षमता को खर्च करते हैं, तो जाहिर है उसकी बैटरी डाउन हो जाती है। इसी प्रकार से हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। ज़रूरत से ज़्यादा लोगों से घिर जाने पर अपनी ऊर्जा का अधिक इस्तेमाल करते रहते हैं और ऊर्जा क्षति हो जाती है, जिससे हम अंततः थकान महसूस करते हैं। और ऐसे में यदि हमें कुछ समय के लिए अकेला छोड़ दिया जाए तो हम शांति महसूस करते हैं, अपने को फिर से तैयार कर लेते हैं।
अकेलेपन में समय बिताकर ही वास्तविकता में आप खुद के लिए जीना सीखते हैं। उस स्थिति में आप ये समझ पाते हैं कि हर हालात में आपको खुद को संभालना होगा। अकेले रहने पर आप अपने आप में ही संपूर्ण महसूस करते हैं। खुद को ही आप अपना सबसे अच्छा दोस्त समझते हैं। आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे और आपकी सकारात्मक सोच बढ़ेगी यदि आप एकांतवास में जाते हैं। आपको सारे फैसले स्वयं लेने होंगे और इसके लिए आप सलाह भी योग्य लोगों से ही ले सकेंगे। आपके करीबी अयोग्य आप पर दबाव नहीं बना सकेंगे। अगर आप एकांतवास में रहते हैं तो इस बात की आपको ज़्यादा परवाह नहीं होगी कि दूसरे क्या सोचेंगे। अपने मन का काम कर पाएँगे और ज़िंदगी को सकारात्मक भाव से भरपूर जी सकेंगे। अगर आप एकांतवास में रहते हैं तो छोटी बड़ी गलतियों से खुद ही सीख पाएँगे और भावनात्मक रूप से काफ़ी मजबूत होंगे। अगर आप एकांतवास में रहते हैं तो अपने लिए नियम आप खुद बना पाएँगे और उसका कड़ाई से पालन भी कर सकेंगे। किसी को इसमें तकलीफ न होगी। आप खुले विचारों के साथ रह सकेंगे और आपको अपने नैतिक मूल्यों से समझौता करने की मजबूरी न होगी। अनुशासित रहकर अपनी दिनचर्या व्यतीत कर पाएँगे। इमोशंस से लेकर आर्थिक मामलों तक में आप आत्मनिर्भर रह पाएँगे। बिना किसी को तकलीफ दिए खर्चों और साधनों को अत्यधिक कम कर आप अनेक मुसीबतों से अपने आप को बचा पाएँगे। आपको अपनों को खुश करने के लिए हर काम के लिए हामी नहीं भरनी होगी। अपनी क्षमता के अनुसार आप काम कर अपने आप को खुश रख पाएँगे। अपने दैनिक जीवन के पूरे समय प्रबंधन, पूरे 24 घंटे के पूरे जीवन काल को एक दिन के उसका प्रबंधन का अभ्यास आप अच्छे से कर पाएँगे बिना किसी व्यवधान के। ये सब सोच पाना तभी संभव है जब हम एकांतवास में अकेले रहें। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।